पुल पर बाढ़ का पानी होने के बाद भी यात्रियों से भरी बस को निकालना बस ड्राइवर को महंगा पड़ गया। यात्रियों की जान जोखिम में डालने के बाद ड्राइवर के इस दुस्साहस को प्रशासन और RTO ने गंभीरता से लेते हुए बस ड्राइवर और ऑपरेटर सहित सपोर्टिंग स्टाफ के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराने के निर्देश दिए हैं। दरअसल मामला महिदपुर का है। लगातार हो रही बारिश के दौर में भले ही पुलिस और प्रशासन लगातार लोगों को आगाह करा रहे हों कि जब नदी नालों पर बने पुल पुलियाओं पर बाढ़ का पानी हो तो उन पर से न गुजरें, लेकिन लोग मानने को तैयार नहीं हैं। गुरुवार को ujjain की महिदपुर तहसील के समीप सेमदिया में नाले में आई बाढ़ में कार और ड्राइवर समेत दो शिक्षिकाओं के बह जाने का मामला अभी ताजा ही था कि एक बस चालक द्वारा बस में सवार 50 से अधिक यात्रियों की जान जोखिम में डालकर पुल पर बाढ़ के पानी का बहाव तेज होने के बावजूद खतरा मोल लेते हुए बस निकाल दी। भगवान का शुक्र रहा कि बस निकल गई, वरना हादसा हो जाता। हालांकि किसी ने बस ड्राइवर के इस दुस्साहस का वीडियो बनाकर वायरल कर दिया। बस चालक की इस हरकत को परिवहन विभाग के अधिकारियों ने गंभीरता से लेते हुए बस ऑपरेटर सहित बस चालक और स्टाफ के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराने के निर्देश दिए हैं। दरअसल पुल पर बाढ़ का पानी होने के बाद भी नागौरी बस क्रमांक एम पी तेरह टी जीरो छः दो पाँच के चालक ने महिदपुर से नागदा पर यात्रियों को ले जाते समय उनकी जान जोखिम में डालते हुए बस को पुलिया के ऊपर से निकाला था। वीडियो वायरल होने के बाद कलेक्टर ने इस मामले में कार्रवाई के आदेश दिए थे, जिस पर क्षेत्रीय परिवहन अधिकारी ने जांच की तो बस नागौरी बस सर्विस की निकली, जिस पर RTO ने एफआईआर दर्ज कराने के आदेश दिए हैं। VVS Sengar, city channel, ujjain.